दोस्तों, कोई भी M I T V Realme T V या एंड्रॉयड टीवी के अंदर आपको कोई भी फ़ाइल, वीडियो, इमेज भेजना हो या फिर कोई एक्सटर्नल ऐप को इंस्टॉल करना हो, उसका एक तरीका है, वो तरीका मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है अपने टीवी के, आपका टीवी एम आई को हो या रियलमी का हो, कोई भी हो चलेगा। सेंड फाइल्स टू टीवी वाले एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। देख सकते हैं दूसरे पे ही मिल रहा है। जैसे आप प्ले स्टोर में सर्च करेंगे सेंड फाइल्स टू टीवी, ये वाली ऐप आपको मिल जाएगी। इसको आप इंस्टॉल करके ओपन कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको रिसीव वाले को सेलेक्ट करके ऑन रहने देना है। टीवी पे काम ख़त्म होता है। अब आपको अपने phone में आना है। यहाँ पे आपको phone में भी प्ले स्टोर में जाना है और सेम एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है, सेंड फाइल्स टू टीवी। देख सकते हैं मैंने इंस्टॉल करी हुई है। इसके अंदर आपको सेंड को क्लिक करना है और जो भी वीडियो, इमेज या जो भी फाइल है आपको भेजना है, चाहे कोई ऐप इंस्टॉल करना है, वो यहाँ से आपको भेजना है। देख सकते हैं डाउनलोड में जाके मैं अपना एक ऐप भेजूँगा अपने टीवी में, जो कि मेरे को इंस्टॉल करना है। हाँ, आप देखते रहिएगा वीडियो। डाउनलोड के अंदर जाके ये ओरियो टीवी मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे एम आई टी वी का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका टीवी रियलमी का या कोई और है तो उसका ऑप्शन आ जाएगा। इस तरीके से क्या होगा कि आपका जो phone के अंदर ऐप डाउनलोड हो रखा होगा वो चला जाएगा आपके टीवी में। और टीवी के अंदर अब आपको आके क्या करना है, यहाँ पे इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये परमिशन मांगेगा। परमिशन कैसा दोस्तों, जैसे अननोन रिसोर्सेज के लिए माँगता है कि एक्सटर्नल ऐप को इंस्टॉल करना है या नहीं, परमिशन देना होता है, वही ये मांगेगा, वो आपको दे देना है इस सेंड फाइल्स टू टीवी वाली एप्लीकेशन को, ताकि इसके अंदर से कोई भी ऐप इंस्टॉल हो जाए आसानी से। अगर आप कोई वीडियो, तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने परमिशन दे दिया है और यहाँ पे वो जो ऐप है उसको हम लोग ओपन करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। अगर आप लोग कोई वीडियोज़ या इमेज वगैरह भेज रहे हैं तो नॉर्मली प्ले स्टोर से कोई भी एक फ़ाइल मैनेजर इंस्टॉल कर लीजिएगा और वहाँ पे रिसीव्ड वाले फोल्डर में आपको मिल जाएगा आपका फ़ाइल, वीडियो, इमेज वगैरह, वो भी आप देख पाएंगे। अगर कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। वीडियो को लाइक करके शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।